कहीं वो चुनाव में प्रचार करके जो है 2024 का माननीय मोदी जी का खेल न बिगाड़ दें। लगभग 55 करोड़ रुपए ये भारतीय जनता पार्टी को जो है चुनावी बांड के रूप में दिए हैं।
तो आगामी भविष्य में लोकसभा चुनाव को लेकर के क्या तैयारी है आम आदमी पार्टी की उत्तर प्रदेश में? समाजवादी पार्टी ने भी अपना कैंडिडेट उतार दिया है, वहीं पल्लवी पटेल कमेरावादी से जो है वो भी कह रहे हैं कि हम भी अपना कैंडिडेट उतारेंगे। तो फिर ये कैसा अलायंस है आप लोगों का इंडिया में जब अपने में ही मतभेद पड़ा हुआ है?
आप जाके देख लीजिए, यहाँ विद्यालय है, एनएम सेंटर है, कोर्ट तक हमको जाना पड़ा। तमाम ऐसे अभी आज पेपर में निकला है, तमाम बेरोजगार जो है लाठी खा रहे हैं। आप इलाहाबाद में देखे, पटना के जिक्र किए।
नमस्कार, इसमें हम लोग मिर्जापुर जिले में हैं। मिर्जापुर लोकसभा सीट पर भी पहले से ही घमासान मचा हुआ है। चूँकि आप देखे होंगे कि एनडीए से पहले ही गठबंधन में अपना दल एस के अनुप्रिया पटेल मैदान में है और वहीं समाजवादी पार्टी का भी कैंडिडेट उतार दिया गया है। उसके साथ ही अपना दल कमेरावादी की भी जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं पल्लवी पटेल, वो भी कहते हैं कि हमारे भी कैंडिडेट मिर्जापुर से उतरेंगे। उसी मिर्जापुर में हम लोग मौजूद हैं और यहाँ के जिला मीडिया प्रभारी और प्रवक्ता Satyendra Singh हमारे साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि इसमें केजरीवाल को लेकर के बड़ा घमासान मचा हुआ है और हो भी क्यों ना, क्योंकि उनको प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा बीते गुरुवार को देर रात गिरफ्तार कर लिया गया है। आइए चलिए इस थोड़ा सा बात करने का प्रयास करते हैं कि आखिरकार क्यों परेशान कर रही है केजरीवाल को प्रवर्तन निदेशालय। बहुत बहुत स्वागत है चैनल पर सर आपका।
धन्यवाद प्रवीण जी।
जैसे कि बीते गुरुवार को गिरफ्तार किया गया, इससे पहले भी बार बार प्रवर्तन निदेशालय इनको समन दे चुका है arvind kejriwal को। क्या है पूरा मामला, हमारे दर्शकों को आप बताएं पहले।
जो मामला है मुख्य रूप से चुनावी मामला है और द्वेषपूर्ण मामला है। मामला यह है कि आप सभी लोग जानते हैं कि इस समय आचार संहिता लागू है और देश के प्रतिष्ठित नामी गिरनामी चर्चित राष्ट्रीय नेता जो विपक्ष के हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री माननीय arvind kejriwal जी, जिनका जनता समर्थन करती है, उनके कार्यों से सराहती है, कहीं वो चुनाव में प्रचार करके जो है 2024 का माननीय मोदी जी का खेल न बिगाड़ दें, इसीलिए इनको बंद किया गया। उसके पहले संजय सिंह जी को भी बंद किया गया, तमाम विपक्ष के और नेताओं को भी बंद किया गया है। मुख्य कारण यही है।
आ, सुनने में आया कि आबकारी का मामला कोई था, आबकारी घोटाला को लेकर के पहले मनीष सिसोदिया भी जेल जा चुके हैं, फिर संजय सिंह, फिर अब arvind kejriwal भी गिरफ्तार हो चुके हैं।
इसके पहले तो आप लोग जानते ही हैं कि ईडी बार कई बार छापा मारी, न तो सत्येंद्र जैन जी के यहाँ कुछ पाया गया, न तो मनीष सिसोदिया जी जिनको आबकारी में अभियुक्त बनाया गया है, न तो संजय सिंह का तो कोई मामला ही उसमें नहीं है।
हम्म।
और इसी तरह से इनको भी चूँकि ये सम्मन पर जो है ईडी के सम्मन पर नहीं गए और उसको मुख्य रूप से बना करके एक कारण दिखा करके उनको गिरफ्तार किया गया है और इसकी रिट याचिका माननीय सर्वोच्च न्यायालय में भी दायर की गई है। जैसा कि मैं एक चीज़ आप लोगों को और बताना चाहता हूँ, इसमें जो सबसे बड़ा प्रकरण है, एक बहुत बड़ा फर्म है जो कि दवा ववा बनाती है, उसकी कंपनी है।
हम्म।
तो ये सबसे बड़े अभियुक्त थे सरकार के तरफ से, लेकिन जब इनको गिरफ्तार किया गया तो ये सरकारी गवाह बना दिए गए या सरकार के दामाद कह सकते हैं।
हम्म।
ठीक गिरफ्तारी के बाद रेड्डी जी के, रेड्डी जी पाँच करोड़ रुपए पांचवें दिन भारतीय जनता पार्टी को जो है चुनावी बांड के रूप में देते हैं, फिर दस करोड़ देते हैं।
हम्म।
जब जब इनका मामला ढीला होता जाता है, इस तरह से लगभग पचपन करोड़ रुपए ये भारतीय जनता पार्टी को जो है चुनावी बांड के रूप में दिए हैं, जिसकी खुलासा होगी, दूध का दूध और पानी का पानी होगा। हमको न्यायपालिका पर पूरा विश्वास है और जो श्री चंद्रचूड़ सिंह जी हैं मुख्य न्यायाधीश, उनके ऊपर पूरा विश्वास है, वो इसका भी खुलासा करेंगे और arvind kejriwal जी जल्द से जल्द छूट कर आएंगे, यही मैं उम्मीद करता हूँ। अब इसके बारे में तो मैं बहुत कुछ नहीं बता सकता, जो शीर्ष नेतृत्व जो भी निर्णय लेगा, लेकिन जेल से भी सरकार चल सकती है और तमाम हमारे कार्यकर्ता जो विधायक हैं, जो मंत्री हैं, उसमें से भी मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है।
जी जी।
ये तो शीर्ष नेतृत्व का निर्णय है। रह गई बात जेल से सरकार चलाने की या जेल में जाने की, तो नेल्सन मंडेला कई साल तक जेल में रहे, नेहरू जी दस साल तक जेल में रहे, सुभाष चंद्र बोस जेल में रहे। तो जेल में वही जाता है जो कि क्रांति का इबादत लिखता है, लोकतंत्र का इबादत लिखता है। तो निश्चित रूप से जो हमारे नेता जेल में संघर्ष कर रहे हैं, आने वाले समय में लोकतंत्र का नया पर्याय ये लोग लिखेंगे अपने कर्मों के द्वारा।
तो आगामी भविष्य में लोकसभा चुनाव को लेकर के क्या तैयारी है आम आदमी पार्टी की उत्तर प्रदेश में?
जैसे ही माननीय केजरीवाल जी को गिरफ्तार किया गया, उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे देश में एक प्रतिक्रिया हुआ और उस प्रतिक्रिया के स्वरूप जो विपक्ष के समर्थक थे, वोटर थे, इधर उधर झांक रहे थे क्या होगा, एक बहुत बड़ा लहर चल गया है और पूरे हिंदुस्तान में जो है इसका अच्छा परिणाम मिलेगा। उत्तर प्रदेश में हमारा कोई गठबंधन सीट बंटवारे को लेकर नहीं है, लेकिन हम लोग अलायंस में तो राष्ट्रीय स्तर पर हैं। गुजरात में दिया गया, हरियाणा में दिया गया है, दिल्ली में है, पंजाब में है, तो इससे हमारी सीटें तो निकलेंगी ही, पूरे अलायंस, इंडिया अलायंस को जो है केजरीवाल जी के बलिदान का जो है फ़ायदा मिलेगा, जो कि सारे अच्छे यूट्यूबर न्यूज़ चैनल का तो हम कोई विश्वास नहीं करते, आप जैसे लोग इसका तहकीकात करते हैं, आप लोगों को मालूम होगा कि पूरे भारतवर्ष में एक लहर विपक्ष का दौड़ पड़ा है।
हम्म। तो यह बताएं, इंडिया गठबंधन की आप बात कर रहे हैं, लोकसभा चुनाव 2024 में मिर्जापुर से समाजवादी पार्टी ने भी अपना कैंडिडेट उतार दिया है, वहीं पल्लवी पटेल कमेरावादी से जो है वो भी कह रहे हैं कि हम भी अपना कैंडिडेट उतारेंगे। तो फिर ये कैसा अलायंस है आप लोगों का इंडिया में जब अपने में ही मतभेद पड़ा हुआ है?
ये तो स्वार्थ की राजनीति की वजह से वो अपना अलग से मांग कर रही हैं। जब सारी सीटें का बंटवारा हो गया, सारी बात, हम उनके ऊपर कोई कमेंट पल्लवी जी पर नहीं करेंगे, ये उनका अपना विचार है, क्योंकि उनको
हम्म। हम्म। नहीं, उनका उनका कहना है कि हम शीर्ष शीर्ष नेतृत्व से बात करने के बाद ही ये तीन सीटों पर हमने घोषणा किया है, मिर्जापुर, फूलपुर और कौशाम्बी।
अब ये तो अखिलेश जी बता सकते हैं और पल्लवी जी बता सकती हैं।
हम्म।
हमारा अलायंस बहुत मजबूत है। एक दो लोग तो होते हैं जो चुनाव आने पर अपना नफ़ा नुकसान जो है उनको पार्टी चलाना है अपना, तो चाहेंगे कि हमारे संसद में ज़्यादा सदस्य रहें, लेकिन हमारा अलायंस कहीं से कमज़ोर नहीं है।
हम्म। तो यहाँ से क्या लगता है कौन जीतेगा लोकसभा चुनाव मिर्जापुर से?
यहाँ से समाजवादी पार्टी की सीट है, हम सभी लोग हमारे समर्थक समाजवादी पार्टी को समर्थन देंगे। जिसको जनता ज़्यादा समर्थन देगी, जिधर ज़्यादा झुकाव रहेगा वो जीतेगा।
तो ऐसा क्या काम है जो कि स्थानीय सांसद इस समय नहीं कर पाई हैं? क्या उनसे नाराज़गी है आप लोगों की?
आप जाके देख लीजिए, यहाँ विद्यालय है, एनएम सेंटर है, कोर्ट तक हमको जाना पड़ा। तमाम ऐसे अभी आज पेपर में निकला है कि तमाम ऐसे प्राथमिक विद्यालय जहाँ छत नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ये लोग केवल क्रिकेट मैच आएगा उसमें दौड़ने लगेंगे, ठीक है, अच्छी बात है, बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए, लेकिन ज़मीनी मुद्दों को भूल जाएंगे।
हम्म। और जैसे कि आपके यहाँ जो एनएम सेंटर की आप बात कर रहे हैं, इसमें हम लोग कोलना गांव में है, मिर्जापुर जिले के चुनार तहसील के अंतर्गत एक कोलना गांव है। यहाँ पर एक एनएम सेंटर है जो कि उन्नीस सौ कब से बना है वो?
ये उन्नीस सौ तिरासी का है और तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री श्रीपद मिश्रा जी जो है, माननीय मुख्यमंत्री महोदय उत्तर प्रदेश सरकार, उसका उद्घाटन किए थे।
तिरासी का है। हम्म।
आज स्थिति ये है कि यहाँ दो पूर्व विधायक स्वर्गीय चौधरी राजनारायण सिंह सन बावन से उन्नीस सौ बावन से लेकर के अस्सी तक रहे और रामचरण जी अस्सी से लेकर पचासी तक रहे, जिन्होंने सोनभद्र का निर्माण किया मिर्जापुर का।
हम्म।
आज उन्हीं के गांव की ये स्थिति है कि एक हम जैसे मामूली नागरिक को जो है माननीय उच्च न्यायालय तक जाना पड़ रहा है,
केवल एक एनएम सेंटर के बदहाली को लेकर के।
और जबकि यहाँ कई राज्यसभा सांसद, एमएलए हैं, एमएलसी हैं, सारे लोग आते जाते हैं। ये गांव कोई पहचान के लिए मोहताज नहीं है, लेकिन यहाँ द्वेषपूर्ण राजनीति है कि हम वही काम करें जो तत्कालीन फायदा देख करके पब्लिक हमको वोट दे दे।
उसके लिए अभी तक क्या आदेश आया? हाईकोर्ट ने तो निर्देश दे दिया उसको पुनः निर्माण कराने के लिए।
उसको माननीय उच्च न्यायालय ने जो निर्णय दिया उस पर सीएमओ की गलती है और सीएमओ भी नज़रअंदाज कर रहे हैं।
हम्म।
उसके लिए माननीय स्वास्थ्य मंत्री तक भी बात पहुंचाया गया है।
हम्म।
यदि नहीं होगा तो कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट होगा, सीएमओ साहब को बर्खास्त कराया जाएगा माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा।
जी। आप लोग कभी सांसद के यहाँ गए इसको लेकर के अनुप्रिया पटेल के पास?
भाई जब हम कलेक्टर का, हमारा तो जिलाधिकारी है, हम उसको दे दिए प्रमुख सचिव स्वास्थ्य को दे दिए, कई बार अखबारों में निकल गया, सारे सांसद विधायक या जो अधिकारी हैं नोटिस होता है कि कौन सा क्षेत्र का ज़मीनी मुद्दा है जो जनहित के लायक है, अति आवश्यक है, तो सारे लोग तो उससे अवगत हैं, हमको बताने की क्या ज़रूरत है।
हम्म। जी जी। हम्म। हम्म। जी। यहाँ पर हम लोग ज़मीनी स्तर पर जी।
और दिए भी हैं नागरिक और नागरिक दिए भी हैं।
हम्म हम्म। जैसे हम लोग यहाँ पर ग्रामीण स्तर पर लोगों से जाते हैं, ज़मीनी हकीकत जानने का हम लोग प्रयास करते हैं, तो सभी लोग यही कहते हैं कि मिर्जापुर के लिए एक बड़ा दुर्भाग्य की बात है कि हमारे यहाँ कोई सांसद स्थानीय स्तर का कोई नहीं आता, बाहरी फतेहपुर से बिलोंग करती हैं अनुप्रिया पटेल भी, जो इस समय राजेंद्र एस बिंद आए हैं समाजवादी पार्टी से, वो भी भदोही के रहने वाले हैं। इससे पहले भी तमाम बार देखा गया, मतलब बाहरी केवल सांसद यहाँ पर चुने जा रहे हैं, कोई स्थानीय सांसद नहीं सुना जा रहा है।
देखिए, यह तो बात लोकतंत्र के अनुसार नहीं है। हमारे संविधान में ये लिखा गया है कि कहीं का व्यक्ति कहीं चुनाव लड़ सकता है, लेकिन हाँ ये बात ज़रूर है कि स्थानीय होगा तो स्थानीय मुद्दों को जानेगा, उसको महत्व देगा, उसका कार्य कराएगा।
हम्म।
और हमारे नेतृत्व जो क्षेत्रीय नेतृत्व है उसमें भी कमी है। जैसे अखिलेश जी बुलाए थे, वहाँ गए थे तो उन लोगों को अपना प्रस्ताव रखना चाहिए था कि जनता की मांग है कि कोई स्थानीय जो भी सशक्त कार्यकर्ता है जो इतने दिन तक काम किया है उसको टिकट दिया जाए।
हम्म। जी। हम्म।
तो हाँ, आप लोग गए, काफ़ी लोग गए और अपनी बात नहीं रख सके। तो हमारे नेतृत्व की भी थोड़ी कमी है जो क्षेत्रीय स्तर पर लोग काम कर रहे हैं, जिले स्तर पर, मंडल स्तर पर।
हम्म। जी। चलिए मान लीजिए राजे राजेंद्र एस बिंद यहाँ पर चुनाव मैदान में है, क्या प्रमुख मुद्दे रहेंगे जिससे कि वो जनता को भुनाने में प्रयास करेंगे अपनी तरफ?
इस समय तो राष्ट्रीय स्तर का जो लोकसभा में चुनाव में जो मुद्दा होता है वो राष्ट्रीय स्तर का ही मुद्दा होता है।
हम्म।
तमाम बेरोजगार जो है लाठी खा रहे हैं, आप इलाहाबाद में देखें, पटना के जिक्र किए। स्वास्थ्य विभाग की ये स्थिति है कि जो है अमेठी में हॉस्पिटल केवल संजय गांधी के नाम से था, उसको बंद कर दिया गया। तो ये लोग केवल द्वेषपूर्ण राजनीति कर रहे हैं और धर्म की राजनीति कर रहे हैं, अलगाव पैदा कर रहे हैं, कोई जनहित को फायदा मिले ऐसा कोई कार्य किए ही नहीं पूरे दस साल में।
चलिए जाते जाते उन वोटरों से क्या अपील करना चाहेंगे जो इस बार नए वोटर हैं या फिर पुराने भी वोटर हैं, उनसे क्या अपील करना चाहेंगे वोट करने के लिए?
उनसे अपील यही करेंगे कि जो चुनाव होता है, जो मतदान होता है, वो एक नई सरकार चुनती है।
हम्म।
तो आप ऐसे व्यक्ति को मत दीजिए जो भ्रष्ट ना हो, जो ऐसे पार्टी से संबंध रखता हो जो आपके भविष्य को संवार सके सरकार में रह करके, या सरकार नहीं भी बनती है तो आपके स्थानीय मुद्दों को, जैसे आप जरगो डैम देखे तो सूख गया था, वहाँ कोई झांकने तक न कोई विधायक सांसद, बाद में अनुप्रिया जी जो है कहीं की सिंधोरा से यहाँ वहाँ एक मतलब योजना बनाई।
हम्म। डीएम दिव्या मित्तल भी थी, वो भी तो बड़ा एक्टिव थी इसको लेकर के।
भाई डीएम तो अधिकारी थी, वो तो लालगंज में ऐसे जगह पानी पिलाने के लिए व्यवस्था की जहाँ तक आज तक की सरकारें, आज तक के एमपी एमएलए वहाँ के लोकल नेता तक नहीं पहुँच पाए थे।
हम्म। हम्म। तो वो भी तो राजनीति का शिकार हो गई।
हाँ, आप, आप जनप्रतिनिधि की बात कर रहे हैं जिनको दस साल होने वाला है, चाहे हमारे विधायक जी हों, चाहे हमारी सांसद महोदया हों, तो ये सब ज़मीनी मुद्दों पर भी ध्यान देना चाहिए जिससे कि जनता का कल्याण हो, इसलिए आपका चुनाव किया जाता है।
जी। हम्म। हम्म हम्म। तो क्या लगता है आगामी भविष्य में केजरीवाल अब बहुत जल्द जेल से बाहर होंगे?
हमको सर्वोच्च न्यायालय पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय पर पूरा भरोसा है और निश्चित रूप से यदि न्याय सही ढंग से होना ही है। भाई न्यायपालिका पर पूरा भरोसा है, वो तो पक्ष देखेगी कि आपका क्या गलती है, उसका क्या गलती है।
जी। हम्म। जी जी।
तो हमको पूरा विश्वास है कि जल्द से जल्द बाहर आ जाएंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, हमारे साथ आम आद-, आम आदमी पार्टी के, अ, जो मी-, जिला मीडिया प्रभारी और प्रवक्ता मिर्जापुर से जुड़े हुए थे और इनसे हमने जानने का प्रयास किया कि आखिरकार केजरीवाल को लेकर के इनका क्या मत है, चूँकि अब इसमें बड़ा प्रवर्तन निदेशालय इस पर बार बार छापेमारी कर रहा था, समन बार बार भेजा जा रहा था, लेकिन वो पहुंचे नहीं। उसी को लेकर के बीते गुरुवार को देर रात उनको गिरफ्तार भी कर लिया गया है। चलिए, आगामी भविष्य में लोकसभा चुनाव में क्या मुद्दे रहने वाले हैं उस पर भी हमने इनसे बात किया और आगामी भविष्य में हम लोग फिर से ग्रामीण स्तर में जाएंगे तो लोगों से उनके जो मुद्दे हैं वो जानने का प्रयास करेंगे। चलिए, ऐसे ही तमाम खबरें जुड़े रहिए हमारे चैनल साथ, ऐसे ही तमाम खबरें हम आपको दिखाते रहेंगे। Thanks for watching this video.